दोस्तों गरुर पुरान में भगवान श्री कृष्ण ने गरुर जी को मृत्यू से एक घंटा पहले मिलने वाले संकेट बताये हैं जब मृत्यू मनुष्य के निकट आती है तो उसे प्रकृति के द्वारा पिचित्र संकेट मिलते हैं मनुष्य को अगर यह चीजें अचानक ही दिखाई दें तो उसे समझ लेना चाहिए कि कुछ ही मिटों में उसकी मृत्यू होने बाली है कई लोग इन संकेटों को नजर अंदास कर देते हैं और कुछ लोग ऐसे भी है जिनको ये संकेट समझ नहीं आते और मृत्यू को गले लगा लेते हैं ये संकेट जैसे मिले मनुश्य को अपने जीवन के अंतिन शनों में इश्वर को यार करना चाहिए ताकि उसे नरग की सजा फुगतनी ना पड़े यह संकेट हमें पशु पक्षियों के द्वारा तथा अचानक ही सपने में दिखाई पड़ते हैं आए जान लेते हैं धगवान श्रीकृष्ण ने मृत्यू के कौन से रहसे बताए हैं श्रीकृष्ण कीता में कहते हैं जिसका जन्म हुआ है उसकी मृत्यू भी निश्चित होती है लेकिन इनसान अपनी मृत्यू को हमेशा टालने की कोशिश करता है लेकिन वह यह नहीं जानता कि उसकी मृत्यू अडल है और जब उसकी मृत्यू होने वाली होगी तब उसे स्वयम ही पता चल जाएगा कि अब मृत्यू का समय निकठी है मृत्यू से कुछ समय पहले मनुष्य को एहसास हो जाता है कि उसकी मृत्यू कुछ ही समय में होने वाली है मृत्यू आने से पहले कुछ ऐसे संकेट दिखाई देने लगते हैं जिससे इनसान को पता चल जाता है कि उसकी मृत्यू मात्र एक घंटे में होने वाली है श्रीकृष्ण ने ऐसे पांच संकेट बताए हैं जिससे इनसान अपनी मृत्यू के बारे में बता कर सकता है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं कुछ महत्वपोन जानकारी। इस संसार में जिसने जन्म लिया है उसकी मृत्यू होना निश्चित है। ऐसा माना जाता है कि कर्म ही मनुष्य का सब कुछ है। कर्मों से ही भागिगी उत्पक्ति होती है। इसलिए जीस व्यक् के मन में यह संशय अवश्य होगा कि क्या हमें मरने से पूर्व मृत्यू का आभास हो सकता है। इसके क्या संकेत गरूर पुरान में बताये गए हैं। इन सभी प्रशनों के उत्तर जानने के लिए विडियो को पूरा दिखें। गरूर पुरान में जीवन से लेकर से बताया है। इस संसार में जन्मा हर जीव, जीवन और मृत्यू के चक्र में भंसा हुआ है। जिस प्रकार जन्म सत्य है उसी प्रकार मृत्यू भी एक सत्य है जिसे कोई ठुकरा नहीं सकता। इसीलिए मृत्यू पर विजयपाना असंभव है। इश्वर की इच्छा के बिना कोई भी व्यक्ति अपनी आयू से एक शन भी अधिक जीवित नहीं रह सकता हर व्यक्ति जीवन के इस कटू सत्य को जानता है परंतु फिर भी वह मृत्यू को लेकर भयभीत रहता है गरूर पुरान में मृत्यू के पूर्व मिलने वाले संकतों के बारे में बताया गया जिन्हें हमें जान लेने से ये पता लगा सकते हैं कि हमारा मृत्यू का समय अपनिकट आ जुका है गरूर पुरान के प्रेट कल्प अध्याय के अनुसार करूर जी भगवान विश्नू से कहते हैं कि है प्रभू मृत्यू से पहले दिखने वाले संकेत और मृत्यू आने प तीके शरीर में कोई ना कोई रोग उत्पन हो जाता है, इंडरीये काम करना छोड़ देती है, और शरीर नीला पढ़ने लगता है, ऐसे व्यक्ति को उस समय बहुत पीड़ा होती है, और अंत में यमदूर उसके समीब आकर खड़े हो जाते हैं, और उसके प्राणों को अपनी और खीचना शुरू करते हैं, उस समय ब्राण कंठ में आ जाते हैं, मृत्यू के पूर्व मृतक का रोप गंदा हो जाता है, मोह लाल से भर जाता है, जो लोग अज्यान तथा भ्रमित करने का उप्देश देते हैं, वे मृत्यू के समय महा अंधकार में भंस जाते हैं, जो आत्मा को यमदूत लाठी से मारते हुए लेकर जाते हैं, उस समय वह अपनी रक्षा के लिए अपने माता पिता और पुत्र को याद करके जोर जोर से रोने लगता है, उस समय प्रयास करने पर भी उस जीव के कंठ से एक भी शब्द असपष्ट नहीं निकलता, उसकी सास बढ़ जाती हैं और मुह सुखने लगता है, उसके बाद वेदना से आपिष्ट होकर वह अपने शरीर का परित्याग करता है, और वह सब के लिए घ्रेना योग्य हो जाता है, शरीर से जीव आत्मा को निकालने के बाद यमदूत दक्षिन दिशा की और प्रस्थान करते है यमदूत उस जीवात्मा को इस प्रकार यमलोग की ओर ले जाते हैं, जैसे किसी अपराधी को राजा के सामने ले जाया जाता है, इसके अतरिक्ट जो लोग छूठ नहीं बोलते, जो प्रीदी का भेदन नहीं करते और श्रधावान हैं, उन्हें सुख पूर्वक मृत्यू प्राथ होती है, तो दोस्तों अब हम जानते हैं, मृत्यू कसे पूर्व हमें कौन से संकेट मिलते हैं, सबसे पहला संकेट, मृत्यू से पूर्व रहस्यमय द्वार का दिखाई देना, दोस्तों गरोर पुराण के अनुसार, मृत्यू का समय नस्दीक आने पर मनुष्य को सपने में रहस्य में दर्वाजे दिखाई देने लगते हैं, कुछ लोगों को दर्वाजों से आप की लपटें आती हुई दिखाई देती हैं, तो कुछ लोगों को दिव्य प्रकाश दिखाई देता है, अगर ऐसा संखेट इसी मनुष्य को मिलता है, तो उसकी मृत्यू एक दिन में हो जाती है, जह द्वार स्वर्व और नरग के द्वार होते हैं, मृत्यू से पूर्व मनुष्य को जीज प्रकार का द्वार दिखाई देता है, वह मृत्यू के बाद वही पर जाता है, कई बार वह सपने में खुद को इन दर्वाजों के सामने खड़ा हुआ उसे केवल स्वर्ग और नरक के प्रवेश्ट द्वार ही दिखाई देते हैं, जो बहुत ही विशाल काय होते हैं, दूसरा संकेत है जीवन धर के कर्म दिखाई देना, यदि किसी मनुष्य की मृत्यू का समय निकटाता है, तो उसका मन अचानक ही अस्वस्थ हो जाता है, उसे अचानक ही उसके द्वारा किये गए बुरे कार्ययाद आने लगते हैं, वह ना चाहते हुए भी इन बुरी यादों को रोक नहीं बाता है, साथ ही उस मनुष्य को उसके द्वारा किये गए अच्छे काम भी याद आने लगते हैं, वह उस समय अपने अच्छे और बुरे कर कर्मों का संतुलन बनाने लग जाता है लेकिन उसे ये नहीं पता होता है कि वह अचानक अपने कर्मों को क्यों याद कर रहा है वह ध्यानियों की अवस्था में पहुंच जाता है अकस्माध ही पुरानी यादें परिवार के साथ विताय हुए पल उसके सामने प्रकट होने ल कि वह कहाँ पर बीठा है? उसके आस पास कौन भैठा है? उसकी आखों पर माया का परदा झाजा जाता है. यह संकेत कुछ ही समय के लिए होता है, जिसके बाद वह मनुश्य फिर से जेतना में आ जाता है, और सब कुछ भूल जाता है. तीसरा संकेत है सपने में पूर्वजों का दिखाई देना गरुर उरान के अनुसार मृत्यू से कुछ दिनों पहले मनुष्य को सपनों के माध्यम से संकेत प्राप्थ होता है यह संके उसके पूर्वजों द्वारा मिलता है, जिसमें मनुष्य की मृत्यों होने वाली होती है, तो उसे सपने में उसके पूर्वज दिखाई देते हैं, अगर सपने में पूर्वज रोते हुए दिखाई दे, अथवा बहुत ही दुखी अवस्था में दिखाई दे रहे ह तो समझ जाना चाहिए कि वह मनुष्य अब कुछ ही दिनों का महमान है, उसे उसकी सभी मृत परिजन बारी बारी से दिखाई देने लगते हैं, कुछ लोग इसे मातर एक सपना समझ कर दूलक्षित कर देते हैं, लेकिन यह एक मृत्यू का संकेत होता है, पर लोग में निवा करने वाले मृत परिजन सपनों के माध्यम से हमें बात करने की कोशिश करते हैं, जिसे कभी नजर अंदाज नहीं करना चाहिए, चौथा संकेत उल्लू तथा जली हुली लकडी का दिखाई देना, तरोर पुरान के अनुसार उल्लू का घर पर आकर बोलना अशुक संकेत हो और उसे डर लगता है, तो उसके मृत्यू का समय अब निकठ है, ऐसा समझना चाहिए, उस व्यक्ती को अपने परिबार के लोगों के साथ समय व्यतीत करना चाहिए, और जीवन में की गई गर्तियों को सुधारना चाहिए, अगर व्यक्ति को सपने में जलती हुई चिता अथवा जलती हुई लगडी दिखाई देती है तो यह भी मृत्यू का संकेत माना गया है ऐसे व्यक्ति की मृत्यू 81 दिनों के भीतर हो जाती है। यदि मनुष्य सपने में खुद की अर्थी देखता है तो उसकी मृत्यू का समय नस्दीक है। ऐसा समझना चाहिए पांचवा संकेत यमराज के दूदों के पास आने का आभास होना। श्री कृष्ण के अनुसार जी उसके पास कोई नकारात्मक शक्ती मौजूद है जो उसे खीच रही है। लेकिन जब उसकी मृत्यू में केवल 21 सेकंड शेश रह जाते हैं तो उसे अचानक ही उसके सामने खड़े यमदूर दिखाए देते हैं। जिन्हें देखकर वह अचानक ही अपना मानसिक संतुलन को देता है और स्थब्ध हो जाता है। वह मनुष्य यम्राज के दूतों को देखकर भयभीत हो जाता है। लेकिन वह उस समय कुछ भी बोल नहीं पाता है। वह रोने लगता है लेकिन फिर भी उसके परिजन समझ नहीं पाते हैं कि वह क्यो रो रहा है। उसके कुछ ही समय ब केवल इश्वर का ध्यान करना चाहिए और दान धर्म करना चाहिए ताकि उसे मृत्यू के बाद नरक में ना जाना पड़े उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी विडियो को लाइक जरूर करें कमेंट में जय श्री कृष्ण अवश्य लिखें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें